नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel India world 360 में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपने देखा, बहुत सारी कंपनियों जिनके क्वार्टरली रिजल्ट आ चुके हैं, मैंने सोचा आपके सामने उनका व्यू रखा जाए। तत्व चिंतन फार्मा केमिकल लिमिटेड जो आज के टाइम में दो हज़ार आठ सौ अड़सठ रुपये के आसपास में चल रहा है और लगा पिछले कल के ट्रेडिंग से, सेशन में जो है इसने लगभग दो परसेंट की जो है अप मूवमेंट दिखाई है। लेकिन इसका जो क्वार्टरली रिजल्ट आया है थोड़ा सा जो है निराशाजनक है, क्योंकि रीज़न क्या है, पिछले दिसंबर 2020 में इन्होंने जो सेल्स किया था 80 करोड़ का सेल किया था और ऑपरेटिंग प्रॉफिट 25 करोड़ का हुआ था, लेकिन नेट प्रॉफिट 21 करोड़ का हो गया था। EPS twenty five point nine nine था। लेकिन अभी की बात करें तो जहाँ तक इनका जो सेल्स हुआ था सितंबर में 124 करोड़ का सेल्स में ग्रोथ हुई थी, 124 करोड़ की हुई थी और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी ग्रोथ ग्रोथ हुई थी 36 करोड़ का, और उसके बाद नेट प्रॉफिट में भी लगभग 32 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट आया था। लेकिन लेकिन दिसंबर में क्या हुआ ना कि पिछले क्वार्टर को बीट नहीं कर पाए, 105 करोड़ का सेल हुआ। हाँ, ईयरली में तो बीट है, ईयरली में इन्होंने बीट किया हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी देखा जाए तो ईयरली को ना बीट कर पाया है, ना ही जो है पिछले क्वार्टर को बीट कर पाया है। 24 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट 23 करोड़ का हुआ है, तो ईपीएस यहाँ घटा है। तो देखिए, तत्व चिंतन फार्मा एक अच्छी कंपनी है और फार्मा सेक्टर के लिए बहुत सारे केमिकल्स बनाती है और साथ में एक लिथियम आयन बैटरी के लिए भी ये केमिकल बनाती है, तो ये फ्यूचर में मल्टीबैगर शेयर बन सकता है। देखिए, मार्केट कैप इसका छः हज़ार तीन सौ उनसठ करोड़, एक स्मॉल कैप सेक्टर की कंपनी है, तो हाई रिस्क हाई रिवार्ड्स है। बस यही है कि यहाँ से थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। ये स्टॉक मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में अट्ठाईस सौ रुपये का है और हो सकता है कि ये स्टॉक आपको बाईस सौ रुपये का भी लेवल दिखा दे, तो यहाँ चिंता करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे आपको बने रहने की जरूरत है और नीचे जाए तो एक्युमुलेट करिए, आने वाले टाइम में ये कंपनी बहुत बेहतर कर सकती है। अगला जो स्टॉक है एंजल वन। एंजल वन देखिए, एंजल ब्रोकिंग जो डिमैट अकाउंट जैसे जहाँ पे मैं हम आप बहुत सारे लोगों का मेरे ख्याल से जो मेरे व्यूवर्स हैं उनका भी एंजल वन में हो सकता है डिमैट अकाउंट हो। उसी तरीके से जितने भी जीरोधा और ग्रो ऐप, इस तरीके से एंजल वन भी आपका क्या करती है, डिमैट अकाउंट खोलती है और वहाँ पे हम आप शेयर जाके खरीदते बेचते हैं। इस कंपनी ने शानदार रिजल्ट दिखाया है और तेरह सौ इकसठ रुपये के आसपास में कल के ट्रेडिंग सेशन में था और लगभग तीन परसेंट के अप, अप मूवमेंट इसमें दिख रहा था। इनका जो रिजल्ट आया है वो भी ज़बरदस्त था। पिछले दिसंबर में इन्होंने 307 करोड़ का इन्होंने सेल किया है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट 106 करोड़ का हुआ था, नेट प्रॉफिट इनको तिहत्तर करोड़ का हुआ था, ईपीएस 8.94 था। लेकिन सितंबर में इन्होंने सेल्स ज़बरदस्त सेल्स में जो है ग्रोथ आई, 527 करोड़ का सेल हुआ और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी ज़बरदस्त ग्रोथ आई, एक सौ इक्यानवे करोड़ का जो है इनको ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ, साथ में नेट प्रॉफिट भी एक सौ चौंतीस करोड़ हुआ, ईपीएस 16.24 हो गया, ज़बरदस्त रहा। लेकिन दोनों क्वार्टर को बीट करते हुए इस दिसंबर में पाँच सौ संतानवे करोड़ का इन्होंने सेल्स किया और ऑपरेटिंग प्रॉफिट दो सौ चौंतीस करोड़ का हुआ, दोनों क्वार्टर को बीट कर दिया और नेट प्रॉफिट भी दोनों क्वार्टर को बीट करते हुए एक सौ पैंसठ करोड़ का हुआ और ईपीएस नाइन 19.88 का हुआ। ज़बरदस्त कंपनी है और मार्केट कैप इसका ग्यारह हज़ार दो सौ सैंतालीस करोड़, लगभग मिड कैप की तरफ ये जा रही है। तेरह सौ उनसठ जल्दी यही जल्दी ही स्टॉक मुझे लगता है सोलह सौ रुपये के प्राइस को ये क्रॉस कर सकता है, यदि मार्केट का सेंटिमेंट सही रहा तो हर गिरावट में इसको एक्युमुलेट कर सकते हैं। यदि आप यहाँ पे बने पहले से हैं तो इसमें बने रहिए, लेकिन यदि आप ऐसे ही डिमैट अकाउंट जैसे स्टॉक एंजल एंजल ब्रोकिंग में जाना चाहते हैं तो मेरा रुझान रहेगा कि आप एक बार सी डी एस एल और बी एस सी में थोड़ा सा दिमाग लगाइए, क्योंकि सी ये ये भी जो कंपनी है ना बी एस सी को भी और सी डी एस एल को भी कहीं ना कहीं इनसे बिजनेस मिलता है। तो मुझे लगता है एंजल वन में जाने से अच्छा है सी डी एस एल या बी एस सी में आप जा सकते हैं यदि आप नए हैं तो। यदि आप पहले से इसमें हैं तो इसमें बने रहिए और अच्छी कंपनी है और इसको नीचे गिरे तो और आप खरीदिए यदि आप इसमें पहले से हैं तो। जल्दी आपको सोलह सौ रुपये का लेवल ये दिखा सकता है। अगली जो नेक्स्ट कंपनी है H F C L limited, ये ज़बरदस्त, इस पर भी बहुत सारे कमेंट आए सर एच एफ सी एल पे अपना व्यू दीजिए क्या है। देखिए एच एफ सी एल एक फाइव जी सेक्टर आने वाला टाइम जो है, अभी फोर जी से हम निकल के हम लोग फाइव जी में जा रहे हैं और फाइव जी सेक्टर के लिए ये ऑप्टिकल फाइबर और बहुत सारे वायर्स बनाती है और फाइव जी सेक्टर में ये ज़बरदस्त इनका रोल है और ये टोटल फाइव जी सेक्टर के लिए ही कंपनी काम कर रही है। और आपको बता दूं इस कंपनी को रेवेन्यू आपको जो है जियो से, वोडाफोन से, एयरटेल से सबसे मिलता है। तो आने वाला टाइम फाइव जी है और ये कंपनी मल्टी बैगर बन सकती है। नाइन्टी सिक्स रुपीज़ का है और आप देखेंगे कल के ट्रेडिंग सेशन में भी इसमें लगभग चार साढ़े चार परसेंट का अप मूवमेंट रहा है। और इस कंपनी का थोड़ा सा थोड़ा सा बस एक निराशाजनक प्रदर्शन रहा है थोड़ा सा, लेकिन आप इसको हर गिरावट में इसको एक्युमुलेट करते रहिए और आने वाले छः महीने से लेके एक साल के लिए इसको होल्ड करिए। ये स्टॉक आपको यहाँ से मल्टी बैगर रिटर्न दे सकता है। इसका मार्केट कैप आप देखेंगे तो तेरह हज़ार दो सौ तिरसठ करोड़ का है। एक मिड कैप सेक्टर की कंपनी है। लगभग दिसंबर पिछले दिसंबर में आप देखेंगे तो बारह सौ सतहत्तर करोड़ का सेल इन्होंने किया था। ऑपरेटिंग प्रॉफिट एक सौ चौंसठ करोड़ का था और इनको नेट प्रॉफिट बयासी करोड़ हुआ था। E P S point six four का था। साथ में आप देखेंगे तो दिसंबर में इनका जो सेल्स था थोड़ा सा घट के ग्यारह सौ बाईस करोड़ हो गया और ऑपरेटिंग प्रॉफिट इनका थोड़ा सा बढ़ा, इंप्रूवमेंट हुआ, पिछले क्वार्टर से एक सौ उनहत्तर करोड़ का हो गया। और वहीं पे नेट प्रॉफिट भी पिछले ही क्वार्टर को बीट नहीं कर पाया, same to same eighty two crore का रहा। लेकिन लेकिन दोनों क्वार्टर में को देखते हुए यहाँ पे जो सेल्स है ना, सेल्स में यहाँ पिछले क्वार्टर को ना बीट कर पाए, जो ईयरली था, ईयरली क्वार्टर में इनको जो है थोड़ा सा सेल्स में डाउन हुआ, बारह सौ पंद्रह करोड़ का सेल हुआ। नेट ऑपरेट जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था इनका देखेंगे तो दोनों क्वार्टर को बीट करते हुए एक सौ इकहत्तर करोड़ का। तो देखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट के लिहाज से बेहतर कंपनी कर रही है, लेकिन नेट प्रॉफिट के लिहाज से कंपनी थोड़ा सा निराशाजनक है। तो मुझे लगता है थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग यहाँ आ सकती है। हो सकता है ये स्टॉक आपको अस्सी रुपये का भी लेवल दिखाते तो कोई दिक्कत नहीं, वहाँ से एक्युमुलेट करना है आपको और खरीदना है और ये जल्दी मुझे लगता है मल्टी बैगर रिटर्न आपको दे सकता है। ये स्टॉक आपको जल्दी छः महीने से लेके एक साल का नजरिया रखिए, आपको स्टॉक यहाँ से डबल होता हुआ भी दिखाई दे सकता है। और ऐसा भी नहीं है कि हो सकता है कि स्टॉक अच्छा भी चल कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट में इन्होंने एक ज़बरदस्त एक इंप्रूवमेंट दिखाया हुआ है, तो हो सकता है स्टॉक यहाँ से भी एक रैली दिखा सकता है। तो एच एफ सी एल है, आप आपके पास में है तो इसमें रहिए, और यदि आपको नहीं है, नए हैं यदि आप, तो इसमें यदि गिरावट आती है तो आप ज़रूर इसको लीजिए। और आने वाले टाइम में फाइव जी सेक्टर का ये स्टॉक है और आने वाले टाइम में मल्टी बैगर रिटर्न देगा। और इस स्टॉक को मैंने सिक्सटी सेवन रुपीज़ पे मैंने बताया, सिक्सटी सेवन या सिक्सटी फाइव रुपीज़ के आसपास बताया था। वो वीडियो है, यदि आप कमेंट करो तो मैं वीडियो आपके सामने शेयर कर दूंगा, लेकिन वो वीडियो मैंने पाँच महीने पहले बनाई थी, मेरे चैनल पर मिल जाएगी आपको। साथ में एक और टाटा ग्रुप की एक कंपनी टाटा स्टील लॉन्ग, देखिए टाटा स्टील नहीं है, Tata steel long products limited है। ये कंपनी आठ सौ उन्नीस रुपये पे है और देखिए इसमें जो है कल के ट्रेडिंग सेशन में जो है इसने लगभग डेढ़ परसेंट की गिरावट इसमें रही है और इसका रिजल्ट थोड़ा सा अच्छा नहीं है क्योंकि लगातार, और ये स्टॉक में मुझे नहीं लगता है कि जाना चाहिए यदि आप हैं तो इसमें एक बहुत अच्छी गिरावट आ सकती है, क्योंकि देखेंगे आप दिसंबर में इन्होंने तेरह सौ चौंसठ करोड़ का सेल किया था, ऑपरेटिंग प्रॉफिट चार सौ दस करोड़ का था, नेट प्रॉफिट इनको तीन सौ चार करोड़ का हुआ था। E P S sixteen sixty seven point four nine था, लेकिन वहीं पे यदि आप देखते हैं तो यहाँ पे सितंबर में इनका जो सेल्स था बढ़ा, काफ़ी अच्छा ग्रोथ किया, सिक्सटीन सोलह सौ सैंतीस करोड़ का हुआ। और यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट में देखिए एक्सपेंस इनका बढ़ गया, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में बहुत निराशाजनक एक प्रदर्शन रहा, दो सौ बयालीस करोड़ का इनको ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ और नेट प्रॉफिट भी एक सौ पैंतीस करोड़ हुआ। लेकिन ध्यान दीजिएगा यहाँ पे एक्सपेंस बढ़ते हुए भी इस क्वार्टर में देखें तो सोलह सौ सतहत्तर करोड़ का सेल किया। सेल तो ज़बरदस्त रहा, सेल में इंप्रूवमेंट रहा, लेकिन इनका जो एक्सपेंस इस तरीके से या चाहे इनको देना पड़ा या इंटरेस्ट इनको देना पड़ा, उसकी वजह से इनका जो नेट प्रॉफिट है ना एक सौ चार करोड़ हो गया, तो घट गया। देखिए कंपनी प्रॉफिट में है लेकिन लगातार इनका प्रॉफिट घटता जा रहा है, इसकी वजह से कंपनी में प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। तो ध्यान दीजिएगा यदि आप इस टाटा स्टील लॉन्ग में हैं, टाटा स्टील नहीं है ये, टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट्स है, मैंने जैसा दिखाया आपको, तो इस कंपनी में है तो ध्यान दीजिएगा इसमें प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। और यदि आप नए हैं तो इस कंपनी में जाने की ज़रूरत ही नहीं, बहुत सारी अपॉर्चुनिटियाँ अभी मार्केट में हैं। एक और PENNY STOCK है जो ज़बरदस्त कहीं ना कहीं अपर सर्किट लगा रहा है, विकास इकोटेक लिमिटेड एक कहीं ना कहीं ये केमिकल सेक्टर और प्लास्टिक प्रोडक्ट सेक्टर में भी एक प्लास्टिक सेक्टर के लिए छोटे छोटे कंपोनेंट बनाता है ये। और विकास इकोटेक ने एक ज़बरदस्त काम किया है, धमाका किया है, अच्छा रिजल्ट इन्होंने दिखाया है। देखिए मैं जाना चाहूँ तो ये high risk high rewards company है। इसमें कहीं ना कहीं देखेंगे पिछले दिसंबर में अट्ठाईस करोड़ का इन्होंने सेल किया है। और यदि आप चाहें तो मैं फुल एनालिसिस भी कर सकता हूं, लेकिन वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, उसके लिए थोड़ा सा देखिए है क्या, फुल एनालिसिस कर देते हैं। रीज़न क्या है कि ये एक PENNY STOCK है, PENNY STOCK आपके रडार पर रहता है और हर आदमी PENNY STOCK पर जाता है। तो ध्यान दीजिएगा विकास इकोटेक लिमिटेड, ये Vikas Ecotech high end speciality chemicals कारोबार में लगे हुए, देखिए केमिकल्स कारोबार में लगे हुए, साथ में ये रबर प्लास्टिक बहुत सारी चीज़ों बनाती, B S C N S C दोनों पे लिस्टेड है। सबसे बड़ी चीज़ मैं आपसे बता दूं कि है क्या कि इनके साथ में market cap N S C B S C दोनों पे लिस्टेड है और मार्केट कैप तीन सौ नवासी करोड़ का है। करंट प्राइस चार रुपये पैंसठ पैसे पे अभी अपर सर्किट पे ही चल रहा है। फिलहाल आप अपर से भागती हुई ट्रेन में कभी ऑर्डर मत लगाइए, जब भी लोअर सर्किट में मिले तो लेने की जरूर कोशिश करिए क्योंकि इसका रिजल्ट बेहतर आया है। थोड़ा बहुत अच्छा मूवमेंट मुझे यहाँ से दिख सकता है। ये स्टॉक आपको दस रुपये का भी लेवल शायद दिखा दे। स्टॉक भी अभी यहाँ कुछ नहीं है, रीजन मतलब कि सस्ते में मिल रहा है। बुक वैल्यू एक रुपये तिरासी पैसे का है, return on capital equity one point seven six का है, रिटर्न ऑन इक्विटी माइनस में है। तो ध्यान देने की जरूरत है, हाई रिस्क हाई रिवार्ड्स का है ये स्टॉक। और आप देखेंगे तो स्टॉक एक समय पच्चीस रुपये का हाई इसने लगाया था और आज वहाँ से नीचे गिर के आज साढ़े चार पाँच रुपये के आसपास में चल रहा है ये। और कंपनी अच्छे, देखिए यहाँ उम्मीद थी कंपनी को कि अच्छा क्वार्टरली रिजल्ट आएगा तो आया भी है। रीज़न क्या है ध्यान दीजिएगा कि एस्ट्रल पाइप और इन सब तरीके से प्लास्टिक प्रोडक्ट सेक्टर यहाँ पे देख रहे हैं ना, लेकिन ये केमिकल सेक्टर में भी है जो अब इनका सेल्स जो यदि आप देखते हैं ना तो पिछले दिसंबर में, पिछले दिसंबर में इन्होंने 28 करोड़ 40 लाख का सेल किया था और इनको जो नेट प्रॉफिट हुआ था वो 2 लाख का हुआ था। लेकिन अभी आप फिर देखेंगे तो इनका इधर आप जो है सेल्स कंटिन्यू बढ़ रहा है। सितंबर में इन्होंने तिहत्तर करोड़ संतानवे लाख का सेल किया था, ऑपरेटिंग प्रॉफिट लगभग छः करोड़ के आसपास हुआ था, नेट प्रॉफिट इनको पैंसठ लाख का हुआ। लेकिन लेकिन ज़बरदस्त इधर इन्होंने इस जो कल का रिजल्ट आया है पचहत्तर करोड़ का सेल किया है और इन्होंने इनको ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ है आठ करोड़ तिहत्तर लाख का, लेकिन इनके ऊपर थोड़ा सा डेप्थ काफ़ी अच्छा इंटरेस्ट इन्होंने दिया लगभग साढ़े चार करोड़ और इनको नेट प्रॉफिट हुआ तीन करोड़ तिरालीस लाख का। तो ईपीएस भी देखिए, ईपीएस भी बढ़ा है, तो कहीं ना कहीं स्टॉक मुझे लगता है यहाँ से डबल हो सकता है और डबल होने की वजह से साढ़े चार का स्टॉक नौ रुपये पे भी जा सकता है। अब लेकिन ईयरली इनका जो बहुत बेहतर परफॉर्मेंस नहीं है, तो ध्यान दीजिएगा, रिस्क रिवार्ड देखते हुए एंट्री करिएगा। मेरा मानना है कि बहुत एंट्री मत नहीं, बहुत एंट्री नहीं, बहुत ज़्यादा तो हज़ार पाँच सौ रुपये आप डाल सकते हैं इस स्टॉक में। और देखिए आप आज के टाइम में PENNY STOCK बहुत सारे भाग रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि कोई भी स्टॉक को ले लीजिए उठा लीजिए, क्योंकि रिजर्व इनके पास में ठीक ठाक है। एक सौ छब्बीस करोड़, एक सौ इक्यावन था, अब एक सौ छब्बीस करोड़ का है, लेकिन इनके ऊपर बोरो नहीं सॉरी रिजर्व इनका 110 करोड़ के आसपास में है, बोरोइंग इनके पास में 126 करोड़, तो कर्ज इनके पास काफ़ी अच्छा है, रिजर्व से भी बहुत ज़्यादा है। तो इसके वजह से ध्यान दीजिएगा, हज़ार पाँच सौ रुपये से ज़्यादा मत डालिएगा इसमें। ये बहुत अच्छा PENNY STOCK नहीं, इससे भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटी अभी मौके मिलेंगे आपको, मैं बताऊंगा आपको वहाँ पे। तो हज़ार पाँच सौ रुपये से ज़्यादा मत डालिएगा। डेप्टर डेज भी देखिए आपका इनका बहुत हाई है, दो सौ इकहत्तर दिन, मतलब कि एक साल बाद जैसे कोई भी प्रोडक्ट अपना सेल करते हैं तो इनको एक साल बाद जाके पेमेंट मिलता है। तो आप सोचो ना कि एक साल बाद यदि आप कोई भी सामान बेचो और एक साल बाद आपको पेमेंट मिले तो क्या आप, आप सर्वाइव कर पाओगे? नहीं। तो ध्यान दीजिएगा। शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी देखेंगे आप ना, तो प्रमोटर अपना बेचते रहते हैं, निकलते रहते हैं, जब भी इनका शेयर में अच्छा मूवमेंट आ जाता है तो बेच देते हैं। देखिए यहाँ पे सारा बेच दिया था माल, पहले देखिए क्या था, प्रमोटर के पास में बत्तीस परसेंट के आसपास में था, उन्होंने फिर सारा यहाँ बेच दिया, नौ परसेंट किया, फिर आप थोड़ा सा फिर और ले लिया है। एफ आईज़ यहाँ पे थोड़ा सा माल ले रखे हैं। देखिए एफ आईज़ की अपनी भी रिस्क कैपेसिटी है, तो अपना रिस्क रिवार्ड देखते हुए लीजिएगा, सारा माल पब्लिक के पास में है। तो मेरा मानना है कि इस, इस कंपनी में यदि आप विकास इकोटेक की बात करें तो यहाँ पे हज़ार पाँच सौ रुपये से ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। और बस मेरे यही सारे व्यू हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा दीजिएगा। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही स्टॉक मार्केट में अच्छे कंटेंट पे वीडियो पाने के लिए, अच्छे एडवाइस पाने के लिए और अपने पैसे को ग्रोथ देना चाहते हैं और अपने पैसे को सेफ रखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, बेल आइकन दबाइएगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।